पूरी हर्याना सरकार बिल में गुश्चुकी है गोदी मीडिया के पास कोई जवाब नहीं है और अंधभगतों के मुँपे भी करारा तमाचा बारा गया है सात्यों हर्याना के करसी मंत्री जेपी दलाल जब साब आद में छे जून को किसानों पर लाठी चार्ज और बरबरता हुई तब जेपी दलाल ने एक बयान दिया था कि ये किसान नहीं है ये गिरो के रूप में काम कर रहे हैं और सरकार अपनी बात से पीछे नहीं अटेगी अब 31 घंटे के आंदोलन के बाद सरकार ने जीब बहार फेक दी किसान जीत करके अपने घर गया तो सरकार को फिर घुटने टेकने पड़े सरकार को तो चुलू भर पाणी में डूब के मर जाना चाहिए लेकिन हम जेपी दलाल से ये जरूर पूछना चाहते हैं कि अगर हम गिरो है तो फिर हमारी मांग क्यों माननी गई क्या सरकार इतनी फद्दू है कि वो गिरो के सामने घुटने टेक दे और नहीं तो फिर सरकार ये बताए मुख्यमंत्री बताए कि किसानों का मंत्री जिसने किसानों को बरबाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी वो देश के अनदाता को गिरो कैसे बोल रहा है इस बात का जवाब मुख्यमंत्री खटर को देना चाहिए और क्या ऐसे करसी मंत्री को जो किसानों को गिरो बोलता है क्या ऐसे जेपी दलाल को करसी मंत्री के पदपर रहने का धिकार है क्या मुख्यमंत्री को ऐसे करसी मंत्री को बर्खास्त नहीं करना चाहिए उससे इस्तिफा नहीं लगना चाहिए जो देश के किसान को अर्याने के किसान को गिरो बोल रहा है ये दोनों बातेश पस्टे अगर गिरो था गिरो है तो सरकार फद्दू और हम किसान है अन्यदाता है तो फिर जो है मुख्य मंत्री जवाब दे कि जेपी दलाल इतनी गिरी हुई और घटिया बात कैसे कर सकता है और जो सरकार बात नहीं कर रही थी बात नहीं सुन रही थी उस सरकार के घुटने टिकवाए और सरकार को नाक रगड के किसानों को 6400 रुपे MSP सुरुज मुकी की गिरफतार किसाननेताओं की और किसानों की रिहाई और जो मुकदमे छे और साथ जून को हुए उनकी वापसी ये मांगे सरकार को माननी पड़ी खटर सरकार ने एक बार फिर थूक करके चाटा फिर किसानों की जीत हुई और सातियों ये जीत आपकी एकता की है सारे किसान संगठन सब किसान नेता सब किसान इकठे होकर के लड़े और मैं धन्यवाद करूँगा सभी गुर्दवारों का जाट धरमसाडा कुरुक्षेत्र का तमाम गाउं का तमाम संस्थाओं का जिनोंने लंगर चलाए सेवा की और कुरुक्षेतर के किसानों को विशेश से लिूट की उन्होंने केवल आंदोल नहीं जिता उन्होंने हम सब का दिल भी जितने का काम किया इतना अपनापन दिया और हम मुख्यमंत्री खटर को कहना चाते हैं उप मुख्य मंतुरी दुशन चोटाला को कहना चाते किसान की तरफ अगर भविश्य में उंगली उठी तो उस उंगली को धूनने से भी वो उंगली नहीं मिलेगी उस उंगली की हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी किसान की तरफ अगर आँख उठी किसान पे जुलम और अत्याचार हुआ हम सब मिल करके लड़ेंगे और सरकार के घुटने टिकवा करके सरकार को हराएंगे